Hello everyone, welcome to Logic Pathshala. So आज की देखिए हमारी जो वीडियो रहेगी वो हम करेंगे November 2020 के important current affairs. तो ये आपका पार्ट फर्स्ट है जिसमें हम हाफ मंथ की current affair डिस्कस करेंगे एंड नेक्स्ट पार्ट में हम बाकी जो जितना आधा मंथ रहेगा उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आप daily current affair नहीं पढ़ते हो तो आप इस वीडियो से पूरा हेल्प ले सकती हो, सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपको कवर कराए जाएंगे। तो चलिए फिर वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो क्या है, विश्व की पहली वैज्ञानिक बुक जिसका नाम क्या है, बाय बाय कोरोना, इसके ऑथर कौन हैं? तो डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव जो हैं वो इस बुक के ऑथर हैं। आप देखो इस बुक को जो है वो इस बुक का विमोचन किसने किया है ये भी आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो यूपी की जो गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, उन्होंने इस पुस्तक का जो है विमोचन किया है। इस पुस्तक का जो प्रकाशन है वो विज्ञान प्रसार के द्वारा किया गया है। अगर हम बात करें देखो इस पुस्तक की, इसमें स्पेशली बताया क्या गया है तो कोरोना महामारी से जितने संबंधित लक्षण होते हैं, जो हमें प्रिकॉशंस रखनी चाहिए, तो उन सभी चीज़ों के बारे में इस बुक में जो है वो बताया गया है। तो बस आपको लोगों को बुक का नाम ध्यान रखना है और इसके ऑथर का नाम रखना है, जिनका नाम क्या है, डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखो मैं छोटी सी ट्रिक आप लोगों को बता देती हूँ किस तरीके से हम लोग इसको ध्यान रख सकते हैं। देखो आप सभी को पता है ना इस टाइम पे कोरोना चल रहा है और हम सब चाहते हैं कि कोरोना जल्दी से चला जाए। तो वास्तव में मतलब रियलिटी में सभी लोग चाहते हैं कि कोरोना का क्या हो जाए, बाय बाय हो जाए। तो देखो वास्तव से हम लोग क्या बनाएंगे, श्रीवास्तव, तो डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव, और बाय बाय कोरोना जो कि हम लोग सभी लोग चाहते हैं कि कोरोना चला जाए। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ से ध्यान थोड़ा बहुत रख सकते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की कौन सी जयंती मनाई गई? तो 31 अक्टूबर को मनाई गई सरदार वल्लभ भाई पटेल की 145 जयंती, ठीक है। सबसे पहले तो आप लोगों को दिन भी याद रखना है और आप लोगों को कौन से नंबर की बनाई गई है ये भी ध्यान रखना है। अगर हम बात करें सरदार वल्लभ भाई पटेल को, तो इनको लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, ये बहुत ही फेमस थे लौह पुरुष के नाम से। और इसी दिवस पर, ठीक है, इसी दिवस पर जो 31 अक्टूबर है ना, इसी दिन राष्ट्रीय एकता दिवस भी सेलिब्रेट किया जाता है। तो दो क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ से ध्यान रखनी है। राष्ट्रीय एकता दिवस भी आप लोगों से पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें सरदार वल्लभ भाई पटेल की, तो ये स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री रह चुके हैं और उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, ओके। इसके अलावा जो स्टैचू ऑफ यूनिटी बनी है, जो कि गुजरात के नर्मदा जिले में, नर्मदा नदी पर केवड़िया जिले में बनी है स्टैचू ऑफ यूनिटी, वो भी किसकी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की है, जिसकी ऊंचाई कितनी है, वह 182 मीटर है उसकी जो है वो ऊंचाई है। और इस प्रतिमा का जो उद्घाटन किया गया था वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने किया था। तो जो भी मैंने यहाँ से आप लोगों को सभी क्वेश्चंस बताए हैं वो आप लोग या तो नोट करते रहें साथ ही साथ में, क्योंकि चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आप लोग भूल जाएंगे, तो थोड़ा बहुत नोट कर लिया करो, ज़्यादा मत किया करो, ठीक है। ऐसे तो बहुत सारे नोट्स बन जाएंगे, कहाँ तक पढ़ेंगे, ओके।
अब अगला क्वेश्चन देखो, किसने सर्व पावर योजना शुरू करी? तो डॉक्टर हर्षवर्धन जो कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, उन्होंने इस स्कीम को शुरू किया। ये जो स्कीम है, ये जो योजना है, इसका मेन पर्पस क्या है शुरू करने का? तो जो भी महिला वैज्ञानिक है, जो साइंटिस्ट, वुमेन साइंटिस्ट है, उनको रिसर्च में और ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देना, बढ़ावा देना और उन्होंने जो भी वर्क किया है उस वर्क के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना, इसका मेन उद्देश्य है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, महिलाओं को रिसर्च के लिए अनुदान भी दिया जाएगा, उनको एक साल में जो है वो 10 लाख रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे और अपने करियर में उनको नब्बे हज़ार रुपये का जो ओवरहेड है वो भी दिया जाएगा, ताकि उनको प्रमोट किया जा सके, वो ज़्यादा से ज़्यादा इस फील्ड में आगे बढ़ सके। इसके लिए ही इसको शुरू किया गया है। किसने? डॉक्टर हर्षवर्धन ने इसको शुरू किया है। Okay right, next question, I I F F B, अगर हम बात करें I I F F B है क्या, तो इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, ठीक है, जो कि कहाँ हुआ था, बोस्टन में हुआ था। 2020 में किसे प्राइड ऑफ इंडिया अवार्ड दिया गया है? तो विकास खन्ना जो इंडियन शेफ हैं उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। बोस्टन में ये समारोह हुआ था और इसका थर्ड एडिशन जो है वो कराया गया था, ध्यान रखिएगा। ये जो फिल्म फेस्टिवल है इसमें एक तो विकास खन्ना को मिला है, इसके अलावा देखो इसमें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया गया है, जो कि स्व-, स्वर्गीय अभिनेता किसको मिला है, ओम पुरी को दिया गया है। मतलब मरणोपरांत जो है वो उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, ये भी चीज़ें आप लोगों को ना ध्यान रखनी है। तो दो चीज़ें ध्यान रखना, प्राइड ऑफ इंडिया विकास खन्ना और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मरणोपरांत किसे मिला है, ओम पुरी जी को दिया गया है। Okay clear. Next question, Bharat सरकार ने किसे मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है? एंड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, यशवर्धन कुमार सिन्हा को अपॉइंट किया गया है। यशवर्धन कुमार सिन्हा जो है वो किसकी जगह पे अपॉइंट हुए हैं? तो विमल जुल्का की जगह जो है ये अपॉइंट हुए हैं। विमल जुल्का का कार्यकाल समाप्त हो गया था, उनके रिटायरमेंट के बाद इनको अपॉइंट किया गया है। अगर हम बात करें देखो केंद्रीय सूचना आयोग की, उन्हीं की तरफ से अपॉइंट किए जाते हैं ना, तो 2005 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो बिल्कुल अच्छे से क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, आंसर यशवर्धन कुमार सिन्हा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, चीन अपने किस क्षेत्र में दुनिया का सबसे अधिक ऊंचाई पर क्लाउड कंप्यूटिंग डाटा सेंटर स्थापित कर रहा है? तो कहाँ पे कर रहा है, तिब्बत में कर रहा है। ये सबसे हद, सबसे ज़्यादा हाइट पर है ये cloud computing data centre, so important होगा। ये डाटा सेंटर क्या काम करेगा, बांग्लादेश, पाकिस्तान जैसे जो भी <coughs> सॉरी दक्षिण पूर्वी एशियाई देश है ना, उनके जितने भी डाटा स्टोरेज की ज़रूरतें होती हैं उसको पूरा करेगा। तो वो इजीली अपना जो डेटा होता है वो स्टोर करवाने का काम यहाँ से कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है डेटा को स्टोर करना, ठीक है। तो ये डेटा सेंटर कहाँ पे होगा? तिब्बत में। और कितनी हाइट पर इसको बनाया जा रहा है? तो 3656 मीटर ऊंचाई पर ये स्थित है। आप लोगों से हाइट नहीं पूछेंगे एग्जाम में, बस पूछेंगे तिब्बत का नाम और चाइना का नाम पूछ सकते हैं, ठीक है, कि कौन बनवा रहा है, तो चाइना। कहाँ पे बनवा रहा है? तो तिब्बत में बनवा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में एकता क्रूज सेवा की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की गई है गुजरात में। गुजरात में स्टैचू ऑफ यूनिटी, अभी हमने पढ़ा था स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की, है ना। तो स्टैचू ऑफ यूनिटी तक जाने के लिए यहाँ पर एक फेरी, आप कह लो फेरी सर्विस यहाँ पर शुरू की गई, मतलब बोट वाली जो सर्विस होती है ना, उसको ही बोला गया है क्रूज सर्विस। तो इसको शुरुआत कहाँ पे की गई है? गुजरात में। तो ये छः किलोमीटर का जो डिस्टेंस है उसको बहुत इजीली कवर कर सकती है। फोर्टी मिनट्स की राइड होगी जिसमें दो दो सौ यात्रियों को एक साथ यहाँ पर ले जाया और लाया जा सकता है। तो गुजरात में इसको शुरू किया गया है। कैपिटल क्या है गुजरात की? गांधीनगर, ठीक है। सीएम का नाम क्या है? विजय रूपानी। आप लोगों को जितना चीज़ें एग्जैक्ट ध्यान रहे उतना ही बहुत अच्छा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। उत्तराखंड राज्य के प्रधान मुख्य वन संरक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रंजना कला को अपॉइंट किया गया है। क्या new new chief conservator of forest appoint किया गया है? कौन से फॉरेस्ट का? उत्तराखंड के। तो जो यहाँ के सचिव हैं आनंद वर्धन, उन्होंने ही जो है वो एक दिशा निर्देश जारी किया था जिसको देखते हुए इन्हें अपॉइंट किया गया है। रंजना कला की अगर हम बात करें तो 1985 बैच की ये आईएएस अधिकारी हैं और इनका जो कार्यकाल होगा वो 31 दिसंबर को ख़त्म हो जाएगा। तो सिर्फ इनको दो महीने के लिए यहाँ पर अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो आंसर आपको ध्यान रखना है Ranjana Kala. Okay, next question, Bharat के किस केंद्र शासित प्रदेश ने 31 अक्टूबर को अपना पहला स्थापना दिवस मनाया? तो 31 अक्टूबर को जो पहला स्थापना दिवस मनाया है वो लद्दाख ने। अगर हम बात करें 31 अक्टूबर की, तो पिछले साल थोड़ा फ्लैशबैक में आओ तो 2019 में लद्दाख जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य से अलग होकर एक यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया था। किस दिन? 31 अक्टूबर के दिन। और इसी को, इसी दिन इसका क्या बनाया जाने लगा है? स्थापना दिवस। तो पहला स्थापना दिवस मनाया गया है इस बार का, ध्यान रखिएगा। लद्दाख के उपराज्यपाल का नाम क्या है? तो आर के माथुर यहाँ के जो है वो उपराज्यपाल हैं, ठीक है।
जम्मू कश्मीर पहले स्टेट था ना, उसमें फिर क्या किया गया, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया, एक लद्दाख हो गया और एक जम्मू कश्मीर हो गया। तो दो यूनियन टेरिटरी जो है वो और बढ़ गई। तो आप ध्यान रखिएगा। अब टोटल कितनी है वर्तमान में अगर हम बात करें तो आठ यूनियन टेरिटरी हैं, क्योंकि दमन द्वीप और दादरा नागर हवेली भी को ज्वाइन कर दिया गया है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, किस राज्य में भारत का पहला टायर पार्क स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा पश्चिम बंगाल में। टायर्स आपने देखोगे खराब से पड़े रहते हैं ऐसे ही इधर उधर, उन्हीं टायरों पे एक बहुत ही अच्छी चित्रकारी करके उनको बहुत अच्छे तरीके से क्रिएटिव बना के इस पार्क में लगाया गया। फोटो देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर यहाँ पर देखो पार्क जो है बनाया गया है सिर्फ किससे, टायर्स से। तो इंडिया का ये पहला टायर पार्क है कहाँ पे, वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा एक और चीज़ ध्यान रखना, वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर जगह में दुनिया का सबसे बड़ा जो है वो सोलर ट्री जो है वो स्थापित किया गया था। तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करें तो इसके कैपिटल क्या है, कोलकाता इसकी कैपिटल है। सीएम का नाम क्या है भाई, सभी को पता होगा, सीएम तो ममता बनर्जी यहाँ की जो है वो सीएम है। और गवर्नर का नाम क्या है, जगदीप धनखड़ यहाँ के जो है वो गवर्नर हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 में मालाबार अभ्यास का कौन सा संस्करण आयोजित हो रहा है? तो इस बार जो आयोजित हो रहा है वो कौन सा संस्करण आयोजित हो रहा है, यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ जो संस्करण है वो इसका आयोजित किया जा रहा है। किसका, मालाबार एक्सरसाइज का। अब देखो ये जो मालाबार एक्सरसाइज होगी ना, ये दो फेज में की जा रही है। मतलब क्या है, इसका जो पहला चरण होगा वो स्टार्टिंग नवंबर आयोजित किया गया था। कहाँ पे आयोजित किया गया था आपको ये भी ध्यान रखना है, बे ऑफ बंगाल में, ठीक है, विशाखापट्टनम वाला जो तट है। और जो इसका सेकंड फेज है वो मिड नवंबर में आयोजित किया गया था, अभी सेवनटीन टू ट्वेंटी नवंबर तक। और ये कहाँ पे आयोजित किया गया था, अरब सागर में। अब देखो इसमें पार्टिसिपेट कौन-कौन सी कंट्री ने किया था, तो इस बार जो इसमें पार्टिसिपेशन किया था वो क्वाड ग्रुप ने किया था, मतलब इंडिया, जापान और और अमेरिका, ये तो करते ही करते थे। इस बार पहली बार ऑस्ट्रेलिया ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। ये भी पूछ सकते हैं कि मालाबार अभ्यास में पहली बार कौन सा देश इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जितने भी क्वेश्चन इस क्वेश्चन से बनते हैं सभी आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, किस राज्य में 200 किलोमीटर का फिट इंडिया प्रोग्राम शुरू किया गया है? आंसर इज राजस्थान। तो राजस्थान में शुरू किया गया है, किसने शुरू किया है? तो जो केंद्रीय खेल मंत्री है किरण रिजिजू, उन्होंने फिट इंडिया पहल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राजस्थान में एक बॉर्डर पड़ता है भारत पाकिस्तान का, उसी बॉर्डर के नज़दीक में एक रेगिस्तानी जगह है, वहाँ पे 200 किलोमीटर की पैदल यात्रा को हरी झंडी दिखाई है, ठीक है।
तो किसने शुरू किया है? किरण रिजिजू ने। कहाँ पे शुरू किया गया है? तो इसको राजस्थान में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को ने भारत में किस राज्य में स्थित पन्ना टाइगर रिजर्व को world network of biosphere reserve में शामिल किया गया है? तो पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। सिंपल सा क्वेश्चन का आंसर है। और इसी के साथ भारत का बारहवां और मध्य प्रदेश का जो पंचमढ़ी और अमरकंटक के बाद तीसरा बायो रिजर्व जो है वो उसको घोषित कर दिया गया है। वर्तमान में जो पन्ना टाइगर रिजर्व है उसमें 54 जो है वो बाघ यहाँ पर देखने को आप लोगों को मिल जाएंगे। ठीक है, एग्जैक्ट नंबर तो आप लोगों से नहीं पूछेंगे, बट आप लोगों से जो पूछेंगे पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में, या फिर पन्ना टाइगर रिजर्व का नाम भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, दोनों तरीकों से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में ट्रांसजेंडर को शामिल करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो असम बना है। पहली बार ऐसा हो रहा है जब आप देखो फिल करते हो, कैटेगरी फिल करते हो, है ना, कैटेगरी नहीं सॉरी जेंडर फिल करते हो, है ना, तो आपको दो ही जेंडर मिलते थे, मेल या फिर फीमेल, बट आपको अब एक और जेंडर मिलेगा कहाँ पे, असम राज्य में, जो क्या होगा, ट्रांसजेंडर का होगा। तो ये कौन से एग्जाम में किया गया है? पब्लिक सर्विस कमीशन एग्जामिनेशन में भी इनको जो है वो आप एड ऑन किया गया है काफ़ी टाइम के बाद, किसको, ट्रांसजेंडर कैटेगरी को यहाँ पर जोड़ा गया है। ठीक है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, असम। कैपिटल क्या है, दिसपुर। सीएम का नाम है सर्बानंद सोनोवाल। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, किस राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने कोविड नाइन्टीन के दौरान उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड जीता है? तो ये जीता है हरियाणा ने। हरियाणा राज्य ने जो है वो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है कोविड के समय में, इसे को देखते हुए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। अब देखो 2020 का जो स्कॉच गोल्ड अवार्ड है इस बार कितने, कौन से नंबर का दिया गया है? तो सिक्सटी सेवेंथ नंबर का ये अवार्ड दिया गया है हरियाणा राज्य को। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। सीएम का नाम है मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर का नाम क्या है, सत्यदेव नारायण आर्य। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो क्या है, लॉन्च पुस्तक जिसका नाम क्या है, Pandemonium the great Indian banking tragedy, इस बुक के ऑथर का नाम क्या है? तो टी बंदोपाध्याय जो है वो इस बुक के ऑथर हैं। इस पुस्तक में बेसिकली बताया क्या गया है, देखो बैंकिंग ट्रेजेडी के बारे में ही बताया गया है। आप सिंपल से ज़्यादा इतनी बार सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो नाम है उसी से आप लोगों को पता चल जाएगा। बस आपको ऑथर का नाम याद रखना है, क्या है, टी बंदोपाध्याय जो है वो इस बैंक के, सॉरी इस बुक के जो है वो ऑथर हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। चलिए अगला क्वेश्चन देखो क्या है, किस राज्य में देश की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली ट्रेन का उद्घाटन किया गया है? The answer is Kerala. तो केरल राज्य के सीएम पिनरई विजयन ने इस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है, जो कि पूरी तरीके से सौर ऊर्जा से चलने वाली है। ये एक मिनी ट्रेन है। मिनी ट्रेन का मतलब छोटी ट्रेन है, इसमें सिर्फ कितनी बोगियां हैं? तीन बोगियों का मतलब होता है जो आपके डिब्बे होते हैं, है ना। और इसमें टोटल जो है वो 45 लोग सफ़र कर सकते हैं। ये ट्रेन जो है वो 2.5 किलोमीटर की जो डिस्टेंस है वो कवर करेगी। पूरी तरीके से ये सोलर जो पावर है उससे संचालित की जाएगी। कहाँ पे हरी झंडी दिखाई है? तो केरला में इसको हरी झंडी दिखाई गई है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएई देश में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? The correct answer is Pawan Kapoor. तो पवन कपूर बने हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में next brand, sorry next ambassador. अगर हम बात करें पवन कपूर की तो 1990 कैडर के ये आईएएस अधिकारी हैं और अगले तीन सालों के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। ये अगर हम बात करें करंट में क्या काम कर रहे थे इससे पहले, तो इससे पहले ये इजराइल देश में भारत के राजदूत थे, ठीक है। तो ये चीज़ें चेंज होते रहते हैं, देखो आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए इनका। जैसे इनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है तो नए बन जाते हैं। ओके, तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में कौन बन गए हैं? पवन कपूर बन गए हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अलग अगले क्वेश्चन पे। न्यूजीलैंड के पहले भारतीय मूल के मंत्री कौन बने हैं? तो प्रियंका राधाकृष्णा, जो कि भारतीय मूल की हैं, ये न्यूजीलैंड देश में पहली महिला मंत्री के पद पर नियुक्त की गई हैं। तो इसलिए इन्होंने वहाँ पे एक इतिहास रच दिया है। सो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होगा बहुत ही ज़्यादा। उन्हें सामुदायिक और जो स्वच्छता का मामला होता है, जैसे हम अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़्यादा ये इसमें इन्हों बढ़ चढ़ कर भाग लेती थी, ठीक है। तो इसी को ही देखते हुए इनको पहला जो है वो महिला मंत्री बनाया गया है, जो कि क्या है, ये इंडियन ओरिजिन की हैं। तो important question है बिल्कुल आप लोगों के एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने बच्चों को कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूक करने के लिए I I T M COVID game विकसित किया है? तो आई I T Madras ने इसको विकसित किया है। अब इसमें होगा क्या, बच्चों को गेम खेलना बहुत पसंद होता है, है ना। तो गेम गेम में के माध्यम से ही उनको कोविड के प्रति अवेयर किया जाएगा। मतलब गेम में ऐसे ब्राउजर्स होंगे, ऐसे फीचर्स होंगे जिनमें आप लोगों को बीच-बीच में कोविड की जानकारियाँ दी जाएंगी। तो इससे आप लोग गेम भी खेलते रहोगे और साथ ही साथ आपको कोविड के बारे में इंफॉर्मेशन भी प्राप्त होती रहेगी। इस गेम को आप लोग अपने फ़ोन, लैपटॉप, टैबलेट किसी डिवाइस पर भी इजीली खेल सकते हो। तो इसको विकसित किसने किया है? आईआईटी मद्रास ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइवरी कोस्ट के तीसरी बार राष्ट्रपति कौन बनी है? तो अल्सेन ओटारा बनी है। आइवरी कोस्ट के तीसरी बार जो है बन गए हैं ये प्रेसिडेंट। तो अगले पाँच वर्षों के लिए जो है वो इनका कार्यकाल होगा। पहली बार ये बने थे 2010 में, देखो फिर 2015 में बने होंगे दूसरी बार, और तीसरी बार बन गए हैं 2020 में। ओके, तो ध्यान रहेगा ना, कहाँ के बनी हैं ये? आइवरी कोस्ट के बने हैं। कौन बने हैं? तो अल्सेन ओटारा जी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉन्च पुस्तक जिसका नेम है द अल्टीमेट गोल, इसके ऑथर कौन है? तो विक्रम सूद के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है जिसका नेम है द अल्टीमेट गोल। इस पुस्तक में बेसिकली उन्होंने अमेरिकी प्रेसिडेंट जो जॉन एफ कैनेडी की हत्या हुई थी ना, उसके मामले पर पूरे तरीके से प्रकाश डाला है। इसके अलावा पूरा पूरा बताया गया है कि उनको गोली कैसे लगी, क्या चीज़ें थी, पूरा मतलब ऐसा हुआ क्योंकि उनकी गोली, उनको गोली क्यों मारी गई, तो इस चीज़ के बारे में इस बुक में डिस्कस किया गया है। बुक के ऑथर कौन है? विक्रम सूद के द्वारा जो है वो ये पुस्तक लिखी गई है। ठीक है, आप देखो याद करने का छोटा सा तरीका बताऊं। देखो सूद, सोनू सूद से आप सोनू सूद याद रखना। सोनू सूद ने देखो बहुत ही ज़्यादा कोविड के समय में ना बहुत ही अच्छा काम किया, लोगों को घर तक पहुंचाया। तो उन्होंने एक माइंड में गोल सेट कर रखा था, उन्होंने सोच रखा था कि वो लोगों की मदद करेंगे, तो वो लोग, उन्होंने इसलिए इतने सारे लोगों की मदद की दिल से। तो सूद यानी सोनू सूद, उन्होंने कोविड के टाइम पे गोल सेट कर रखा था लोगों की मदद करने का, तो गोल से हो जाएगा अल्टीमेट गोल। तो और उन्होंने जो हेल्प की है वो भी एक तरीके से अल्टीमेट हेल्प करी है, बहुत हेल्प करी है। ठीक है, तो ऐसे आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, बांग्लादेश और किस देश की नौसेना के बीच कैरेट 2020 नौसैनिक अभ्यास शुरू हुआ है? तो ये शुरू हुआ है बांग्लादेश और अमेरिका की नौसेना के बीच। अब देखो ये जो अभ्यास है जिसका नाम है कैरेट, कैरेट की फुल फॉर्म क्या है? Cooperation afloat readiness and training. Bangladesh और अमेरिका की नौसेना क्या करेंगे, जो इंडो पैसिफिक एरिया है ना, वहाँ पे अपनी साझेदारी को मजबूत करेंगी। तो दोनों एक दूसरे की सेनाओं के साथ यहाँ पे अभ्यास करेंगी और यहाँ पे जो है वो अच्छे से सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करेंगी और पूरी अपनी स्थिति को मजबूत बनाएंगी। तो बांग्लादेश और अमेरिका, ध्यान रखिएगा, कैरेट बांग्लादेश और अमेरिका। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, हॉकी इंडिया के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो मणिपुर के ज्ञानेंद्रो निगोमम जो हैं वो बने हैं हॉकी इंडिया के नए प्रेसिडेंट। इससे पहले वो हॉकी इंडिया के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे थे और फाइनली उनको अपॉइंट किया गया है अगले दो सालों के लिए। हॉकी इंडिया की बात करें तो 2009 में इसकी शुरुआत हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में दो दिवसीय संयुक्त कोस्टल सुरक्षा अभ्यास जिसका नाम क्या है, सागर कवच, इसकी शुरुआत की गई है? तो ये कहाँ पे शुरू हुआ है? उड़ीसा में। उड़ीसा का जो तट है ना, कौन सा तट? पारादीप तट, वहाँ पे इस अभ्यास को शुरू किया गया है। अब इस अभ्यास को शुरू करने का मेन पर्पस क्या है? देखो, जो छब्बीस ग्यारह वाला जो मुंबई में अटैक हुआ था ना, वो अटैक पारादीप के तट के पास हुआ था, ठीक है। और ऐसी जैसे मुंबई की घटनाएँ होती हैं ना, ऐसी घटनाओं को रोकने की कोशिश की जाएगी, तो उसके लिए पहले से तैयार रहना पड़ेगा। और उसी के लिए ही जो ये आप कह लो कि अभ्यास है सागर कवच, ये शुरू किया गया है उड़ीसा के तट पर, ठीक है। तो पहले से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे तो एकदम से अचानक जैसे मान लो कोई कंडीशन ऐसी हुई, कोई सिचुएशन ऐसी हुई, तो उसको हैंडल करने में आसानी होती है, इसलिए प्रैक्टिस से जो है वो की जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, किस स्पेस एजेंसी ने निगरानी उपग्रह जिसका नाम क्या है प्रहरी सिक्स, इसको जो है वो लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा। नासा तो है वो देखो इससे क्या काम करेगा, समुद्र के ऊपर का जो भी एरिया होगा ना, वहाँ पे पूरी तरीके से इससे निगरानी रखी जाएगी और जो भी क्लाइमेट में चेंजेस होते रहेंगे वो भी यहाँ से जो है वो पता चलते रहेंगे। तो इस उपग्रह का एक तो नाम ध्यान रखना है, क्या है इस उपग्रह का नाम? प्रहरी सिक्स। किसने इसको लॉन्च किया है? तो नासा के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। दो क्वेश्चन आप लोगों से ऊट पटांग करके पूछे जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूस और किस देश की सेना के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास द्रजबा शुरू किया गया? तो रूस और पाकिस्तान की सेना के बीच ये शुरू हुआ अभ्यास। दो सप्ताह के लिए अभ्यास शुरू किया गया है। इसमें क्या होगा देखो, दोनों देशों की सेनाएं जो है वो आपस में अपने अपने अनुभवों का साझा करेंगी, मतलब एक दूसरे के साथ प्रैक्टिस करेंगी। तो रूस और पाकिस्तान के साथ कौन सा अभ्यास? द्रजवा अभ्यास, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एचडीएफसी बैंक के नए सीएफओ सॉरी नए सीआईओ यानी चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर के पद पर किसे अपॉइंट किया गया है? तो लक्ष्मी नारायण जी को अपॉइंट किया गया है। यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऑफिसर किसका? एचडीएफसी बैंक का, ठीक है। एचडीएफसी बैंक की शुरुआत कब हुई थी? तो 1994 में इसकी शुरुआत हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। इसके वर्तमान में एचडीएफसी के एमडी और सीईओ कौन है? तो शशिधर जगदीशन जो है वो इसके एमडी और सीईओ हैं एचडीएफसी बैंक के। ध्यान रखिए क्योंकि ये 2020 में ही अपॉइंट हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, किस राष्ट्र ने अपने इस्लामी कानूनों में बदलाव की है? तो यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात ने अपने इस्लामी कानूनों में यहाँ पर बदलाव की घोषणा करी है। जैसे यहाँ पे क्या क्या बदलाव किए जाएंगे, देखो पहला बदलाव होगा कि जो अनमेरिड कपल्स होते हैं वो साथ रह सकते हैं, क्योंकि पहले ऐसी इजाज़त नहीं थी यहाँ पर। इस्लाम धर्म यहाँ पर फॉलो होता है और आप सभी को पता है कि इस्लाम धर्म में कितना ज़्यादा रूल्स और रेगुलेशंस होती हैं, बट यहाँ पर लोगों को थोड़ी सी स्वतंत्रता दी जा रही है। तो जो अनमेरिड कपल्स हैं वो साथ रह सकते हैं। शराब के सेवन पर यहाँ पर जो पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाया जाता था, बहुत ज़्यादा नियम थे इसके लिए, वहाँ पर आपको थोड़ी बहुत जो है वो छूट दी जाएगी, ठीक है। तो ये ऐसे कुछ लॉज हैं जो इस्लाम के जो लॉ है ना उनको चेंज करने की यहाँ पर घोषणा करी है किसने, यूएई ने। तो यूएई क्या करना चाहते हैं, जैसे बाकी अदर कंट्रीज़ है ना उसमें फ्रीडम दी जाती है लोगों को, इसी तरीके से यूएई यहाँ पर लोगों को फ्रीडम दे रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो यूएई में आना पसंद करें, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा option number C. Next question, this is the last question of our video. हाल ही में किसे यूएसए का उपराष्ट्रपति अपॉइंट किया गया है? तो कमला हैरिस, जो कि आप कह लो कि इंडो और अफ्रीकन मूल की हैं, इनको यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है और अभी अपॉइंट हुई हैं ये। इस बार जो राष्ट्रपति बने हैं वो कौन बने हैं? तो जो बिडेन इस बार के जो है वो राष्ट्रपति बने हैं। इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को हराया है और इन्होंने ही यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर कमला हैरिस को अपॉइंट किया है। तो ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो ये हमारा जो फर्स्ट पार्ट था वीडियो का, जिसमें हमने आधे मंथ के सारे सारे जो current affairs के क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट वो डिस्कस कर लिए। इससे जो अगला पार्ट होगा उसमें हम बाकी अदर जो डेज बचे हैं उसके करंट अफेयर डिस्कस कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैं monthly current affairs आप लोगों को प्रोवाइड किया करूँगी। पीडीएफ आप लोगों को मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी, तो जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लें। अगर नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए फिर ऐसे ही हम लोग वीडियो बनाते रहेंगे। एंड अगर आपकी कोई स्पेशल टॉपिक पे रिक्वेस्ट हो तो वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching this video.